कभी ना कभी हम सब को कुछ ऐसे काम पढ़ जाती हैं जिसमें हमें लाइन में खड़ा होना पढ़ता है और लाइन काफी लंबी हो तो और भी ज्यादा परिशानी हो जाती है चाहे हम पासपोर्ट बनवाने के लिए जा रहे हूं किसी म्यूजियम की टिकट बुक करनी हो रेल बहुत गर्मी पड़ रही हो या बहुत ही ज्यादा ठंड पड़ रही हो और बहुत इरिडेशन होती हैं बहुत परशानी होती। अब इचैनी होती है लेकिन इस चीज को एक व्यक्ति ने अपने Freedom में्नवंड कर लिया हैं लंडन के रहने बाले एक व्यक्ति ऐं जिन बतब लंडन में वो एक घंटे के ऐसी जगा पर खड़े होने के 20 pounds चार्ज करते हैं, कि भाई किसी को कोई भी दिक्कत हो रही है वो उसके जगा पर खड़े हो जाएंगे, और बस उनको एक घंटे के 20 pounds आपको देने पड़ेंगे, और एक घंटे में जातर जो लाइन का जो काम है, जातर समिटी जाता है, ठी, होई जाता है, तो ऐसे वो 8 घंटे तक करते हैं ये काम, और एक दिन में 160 pounds कमा लेते हैं, और अगर इसको हम इंडियन रुपीज में convert करें, तो ये हो जाएंगे 16,000 रुपई, यानि एक दिन में 16,000 रुपई जो है, वो लेंडन के रहने वाले ये व्यक्ती कमाते हैं, बस थोड़ा सा patience दिखा कर, लेकिन हाँ, इस काम में जो है, वो मेहनत है, हार्ड वर्क है, क्योंकि मैंने बताया आपको बहुत ज़्यादा अगर गर्मी पड़ रही हो, और बहुत ज़्यादा अगर ठंड पड़ रही हो, तो इस दोरान बहुत irritation होती है, बहुत दिक्कत होती है, लेकिन इस तरह से ये वक्ति जो है, वो पैसे कमा रही है, लंडन में, तो आपका इसमें क्या क्याना है, कमेंट करके जरूर बताएं, थैंक यू बेरी मैंच,